गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GNDU Odd Semester के बारे में, जो अभी न्यू सेमेस्टर शुरू होना है, फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के बारे में कि ऑड सेमेस्टर की क्लासेस कब से शुरू होंगी, एडमिशन कब ओपन होगी, लास्ट डेट क्या है एडमिशन की सभी रेगुलर और प्राइवेट स्टूडेंट्स की, और आपके एग्ज़ाम्स कब होंगे, डेट शीट कब आएगी, रिपेयर एग्ज़ाम, इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम और एडिशनल एग्ज़ाम के फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट क्या है, सारा कुछ डिटेल में आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें बिना स्किप किए हुए, फिर आपको सारा कुछ पता चल जाएगा और आपके सारे डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि GNDU Odd Semester की क्लासेस कब से शुरू होंगी। तो जो क्लासेस हैं वो सभी रेगुलर स्टूडेंट्स की 15 जुलाई 2023 के बाद शुरू हो जाएंगी सभी कॉलेजेस में। और अब बात करते हैं कि एडमिशन कब से स्टार्ट होगी रेगुलर स्टूडेंट्स की। तो जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनकी एडमिशन्स कॉलेज में 15 जुलाई 2023 से शुरू हो जाएंगी और जो लास्ट डेट है एडमिशन करवाने की वो है 15 अगस्त 2023। तो सभी रेगुलर स्टूडेंट्स जल्दी से अपनी एडमिशन करवा लें, क्योंकि 15 अगस्त 2023 के बाद फ़ाइन पड़ना शुरू हो जाएगा और ये फ़ाइन हंड्रेड रुपीज़ से शुरू होगा और डे बाय डे इंक्रीज़ होता रहेगा अप टू फाइव थाउजेंड रुपीज़। और अब बात करते हैं कि प्राइवेट स्टूडेंट्स की एडमिशन कब से शुरू होगी। तो जो प्राइवेट एडमिशन्स हैं वो 10 अगस्त 2023 से शुरू हो जाएंगी और जो लास्ट डेट है एडमिशन की वो है 20 सितंबर 2023। तो सभी प्राइवेट स्टूडेंट्स जल्दी से एडमिशन करवा लें, क्योंकि 20 सितंबर 2023 के बाद फ़ाइन पड़ना शुरू हो जाएगा और ये फ़ाइन टू फिफ्टी रुपीज़ से शुरू होगा और डे बाय डे इंक्रीज़ होता रहेगा अप टू टू थाउजेंड रुपीज़। और अब बात करते हैं कि रिपेयर एग्ज़ाम, इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम और एडिशनल एग्ज़ाम के फॉर्म कब से फिल होने शुरू होंगे। तो जो रिपेयर, इम्प्रूवमेंट और एडिशनल एग्ज़ाम्स के फॉर्म हैं वो 16 अगस्त 2023 से फिल होने शुरू हो जाएंगे और जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो है 24 सितंबर 2023। तो सभी रिपेयर, इम्प्रूवमेंट, एडिशनल एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट्स जल्दी से फॉर्म फिल कर दें, क्योंकि 24 सितंबर 2023 के बाद फ़ाइन पड़ना शुरू हो जाएगा। और अब बात करते हैं कि आपके ऑड सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स कब होंगे। तो जो आपके एग्ज़ाम्स हैं वो नवंबर और दिसंबर मंथ में होंगे। मतलब कि जो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स हैं वो 1 नवंबर 2023 से शुरू हो जाएंगे और 14 नवंबर 2023 तक कंप्लीट हो जाएंगे। और जो आपके थ्योरी एग्ज़ाम्स हैं वो 15 नवंबर 2023 से शुरू हो जाएंगे और 27 दिसंबर 2023 तक कंप्लीट हो जाएंगे।
आप सबको हम एक और इम्पोर्टेंट बात बता दें कि जो थ्योरी एग्ज़ाम स्टार्ट होने की डेट है वो तो हंड्रेड परसेंट पंद्रह नवंबर 2023 है, लेकिन जो थ्योरी एग्ज़ाम्स एंड होने की डेट है वो सताईस दिसंबर 2023 से भी आगे इंक्रीज़ हो सकती है। जैसा कि आपको पता ही होगा, एग्ज़ाम्स के बीच-बीच में कुछ ना कुछ इश्यूज़ हो जाते हैं जिनकी वजह से एग्ज़ाम्स पोस्टपोन्ड होकर आगे शिफ्ट हो जाते हैं। अगर आपके एग्ज़ाम्स पोस्टपोन्ड हुए तो आपके एग्ज़ाम्स 15 जनवरी 2024 तक कंप्लीट होंगे। और अब बात करते हैं कि आपके एग्ज़ाम्स की डेट शीट कब पब्लिश होगी। तो जो आपके एग्ज़ाम्स की डेट शीट है वो अक्टूबर फर्स्ट वीक तक पब्लिश हो जाएगी सभी क्लासेस और सभी सेमेस्टर की। तो उम्मीद है कि आपको सारा कुछ पता लग गया होगा डिटेल में और सेमेस्टर के बारे में। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना और ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी। और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.